हेलो स्टुडेंट्स वेलकम हेर आगेन और मैं चैनल जानकारी हित मैसेल्फ हित अभिलाशी शर्मा आज दे इस लेक्षर दे विच तोर्जिनल गाल किती जाएगी अकाउंटेंसी दा बहुत इंपॉर्टेंट इशू हूँ बिल्स ऑफ अक्सेंस पार्ट थ्री तुसी देख प्रॉलम्स दो तरांदे इशू ने वन बिल इस इंडोस्ट सेकिंड वन इस दा वन बिल इस सेंट तु बैंक फोर कॉलेक्शन दोना इशू से उते गाल हुएगी लेट्स मोव हैद इसमी तो डिसकस ओल इस पर उस तो पहला बड़ा इंपॉर्टेंट एक अलर्ट है सीधा कम्प्लीट वीडियो तो गेट कम्प्लीट कॉंटेंट और नॉलिज ते वीडियो नूँ फुल सक्रीन करके देखो बैटर होएगा जे कॉंटेंट नूँ क्लियरली सुनना है ता इयरफोन जा हैड़फोन नू यूज करो वीडियो नंबर ए-34 ते ए-35 बिल्स ओफ एक्श चेंज उनना वीडियो दे विच की कि है बिल फफशेंज दी इंट्रोड़क्शन यूज के प्रमास्टी नोटें नोटी इंट्रोड़क्शन पार्टी कीडिया इन वालव होन्दियाने डियू डेट सी कल्कुलीशन की में हों दिया डेज उफ ग्रेस की हों देने जो इश्यूज में गल कर चुक्या होना ना रेलेटरी कोरी जर्नल इंट्रीज रवाइब कर लिए क्योंगि सानु पता है बिलो आफ चेंज तेन पार्टी जिन वालों होने ने ड्रार ड्राइए एंड पेई ड्राइब लिखन वाला ड्राइब दी एक्सेप्टेंज देन वा पेईज इसनों पेइमेंट होनी है और ड्रार भी हो साथ है कोई थर्वार टी भी होसके दिया है सब अब बाद Bill of Exchange आसी procedure जानने है basic कि एक्स बिल लिखेगा वाई हो देते acceptance देगा जो तो acceptance मिल जेए फिर Bill of Exchange लीगल डॉकुमेंट बन जन्द है बिल रसी वेवल अकाउंट डेवे टू वाईज अकाउंट एवाली एंट्री होएगी फिर एक्स दी बुक्स देवीच क्योंकि य ने acceptance दीती है फिर एंट्री बन जेगी एक्स अकाउंट डेवे टू बिल जो पेवल अकाउंट आसी मन के चल रहे हैं एक्स दे वाई ड्रार ते ड्राई ने नाम कुछ भी हो सकते हैं डियर स्टुडेंट्स अकॉर्डिंग टू निमेरिकल प्रॉट उस्तों बाद बिल मैचॉर्टी डेट तक ड्रार दे कॉल सी ड्राई ने पेवेंट करती जो दो ड्यू डेट आई बिल पेवल अकाउंट है भी टू कैश बिल रहे ने ने एक इशू हो जान दे कई वह ड्राई बिल नू जल्दी पेमेंट लेन दे लेई बैंक चो डिसकाउंट कर वालन बाच जड़ा ड्राई ऑव पेमेंट बैंक नू कर देंदे उस हाल चे नॉर्मल जलन एंट्रीज की हों दिया ने जिना नू मैं पहला मॉल या विडियो दे विच डिटेल नुमेरिकल प्रॉल्मन आ डिस्क्राईब कीता गया है सब तो पहला था सेम हो ही दो एंट्रीज गुड्स सेल कीती है ने क्रेडिट बीज अकाउंट है विच टो सेल्स अकाउंट आसी मान लिए कि दो पार्टीज ने एंड बी एड्रार है डोश मान आ तो पार्टीज कीती है विच इंट्री पार्टीज चाहया कोन सेल है ब अकाउंट है ऑढ़ा है चला में उस हाल जनल एंटिस की ने फिल रसीवेबल अकाउंट डाइब टू बीज अकाउंट क्योंकि बी ने एक्सेप्टेंस दीती यह था ओधी बुक्स दे भी चाहिएटी होगी एज अकाउंट डाइब टू बिल्स पेहबल ए और बी मींज कोई भी हो सकता है ड्राइड ड्राइड यह थे अंडरक्यों जो भी होना दे नामने उसी ओ लिखने होने है उस्तों बाद जेकर ड्राइब बिल नू जल्दी पैसे चाहिएँदे सी होनू क्योंकि ड्राइड ने अगे तो लेटर आउन देने जोते लेटर आउंट डेने जो ने मैचाऊर्टी डेट आएगी तो विल्स बैंक यह दिसकांट करवा लंड भी डिसकांट डेट डिसकांट लेवल जेकर बिल्सकांट कुए louस पेमेंट करतेगा बेलस पेवल अकाउंट डेवी कॉइन नहीं यानी क्योंकि ये पेमेंट जाएगी सिद्धी बैंक देखो और क्योंकि ड्रार था अल्लेडी बैंक चो डिसकाउंट करवा के पेमेंट ले चुके है क्लियर तो स्टुडेंट ये बेसिक एंट्री से नाल आसी आजदे टॉपिक देवाल वादर हैं जिसे रिगार्डिंग अ थो रूठैनग्टंट नो दूसरी पार्ड्र ता मतलब होंदा है बिल ओफ अक्षेंज या प्रमोजरी नोट नो दूसरी पार्टी दे नामते ट्रांसफर कर देना दूसरे व्यक्ति दे नामते ट्रांसफर कर देना जिस व्यक्ति नो बिल ओफ अक्षेंज दा प्रमोजरी नो ट्रांसफर कीता जानदा है उस नो उस तो बाद कर दें that process is known as endorsement of Bill of Exchange जड़ा व्यक्ति दिल ओफ रक्षेंज नो ट्रांसफर कर रहे हैं उन्हों असी इंडोर्सर कहने है ते जिसने फेवर देविचे बिल ओफ च्रांसफर किता जा रहे हैं इंडोर्स कीता जा रहे हैं ऑनों असी याद रुखो दो जो ट्रांस्फर करता है वो इंडोर्सर जिसे ट्रांस्फर किता जान दै बिल इंडोर्य किता जान डाल है और नों अलगार प्रिगर कने गार्ज़ कि हमाँ पेमेंट करें ड्रार नो ना करतें ओदा एक स्पैसिमन दो डे सामने है Mr. A businessman है ओडर कर रहे है Mr. A किस नो कर रहे है C नो जो ड्राई है जिसने पेमेंट करनी है फोर मन्स आफ्टर डेट इस डेट नो जो 4 April 2015 है इस तो चार मीन आवाद पे टू Mr. B नो पे करे सम ओफ रुपीज 10,000 पे करे जिस दी वैल्यू C नो प्रापत हो चुकी है इन्डोर्स शब्द लिखके सिगनेचर करते ए ने एदा मतलो जो तो acceptance होके आएगी A बिल आपने आप ची की होजेगा इंडोर्स हो गया B नो एदी final payment कीनू होएगी B नो होन वाली है उन जड़ा ड्रार है बिल नो लिखने वाला A ओ पे आई नहीं है था पेई ओ परसन होंता है जिसनू पैसे मिलने ने उन पेई कौन बां गया B जिसने हक दे विच बिल नो एंडोर्स कीता गया इस तो स्पैसिमन फार्मेट ओं इंडोर्समेंट ओ बिल आफ फक्स जो उन इनो एक ग्रैफिक्स दे दुवारा तो नो मैं दिखा रहे हैं थे कि चार्ट फॉर्मेशन दे वीच मनने वाइस डाइग्राम नो समझो ड्रार है मालो ए जिसने बिल लिखिया क्यों लिखिया क्योंकि उसने क्रेडिट सेल कीती सी एने बी नो ता पैसे लेने सी पैसे लेन देली एक डाकूमेंटरी प्रूफ चाहिंदा छी उनettes bill of exchange ड्रा किता on dry भी dry ने bill नू accept कर लिया because dry is the acceptor ते वो pair भी है क्योंकि उन्हें payment करनी है payment करन वाला acceptance जो दो A नू प्रापत होई ता bill of exchange एक document बन गया legal जड़ा B दे लिए bills payable है ते A दे लिए bills receiveable है clear हो गया? A दे लिए bill receiveable ते B दे लिए की है हो bill payable क्योंकि payment की ने करनी है B ने A ने ओ बिल C नू endorse करता हुन जड़ा नमा pay है पहला pay जिसनू पैसे मिलने सी A जी क्योंकि endorse हो गया bill transfer हो गया C दे favor दे वीचे हुन नमा pay जा बीरर उस दा bill जिसा नाम लिख्या गया C बन गया तो आज जड़ी final payment है ओ B as a pair as a dry pay किनू करेगा C नू that is a complete process of endorsement समझ लगे आज students इदा accounting treatment देखिए पहलना सी माल लिए कि दो parties ने A and B dry and dry goods sale करती है credit दे होते B account debit to sale barber कर चुके है आज दे question देविच ते B ने purchase कर ली purchase account debit to A credit sale purchase ही है acceptance received होगी B तो A नू entry की बानगी bills receivable account debit to B's account क्योंकि B ने acceptance देती है A's account debit to bills payable account B दे लिए bills payable है next when bill is endorsed by A to C A ने एक तीसरे व्यक्ति दे नाम देवते bill endorse करता C नू CEO दा creditor होना क्योंकि C नू ने payment करनी सी ता उस हाले च endorsement दी entry draw दी बुक्स होएगी C's account debit to bill the C waiver उस हाले च dry दी बुक्स दे उते कोई impact नहीं पेंदा no entry C endorse दी third party आगया जिसनू bill favor दे विच जिदे transfer होया endorse होया biller C waiver account debit to A क्योंकि A ने endorse कीता है उन्हों एदे call biller C waiver received हो गया उन्हें maturity date आई ता maturity date नू dear students जेड़ा B dry है pay करन वाला pair है वो final payment करेगा जिमें नॉर्मल करता है bills payable account debit to cash account और bank account बट इस वार payment draw call नहीं जाएगी उसे दीक इते आएगी C call जो endorse ही है हुन नमा pay C बन चुके है क्योंकि bill endorse हो गया cash account debit to biller C waiver account clear पर student एदो पर एक example ना clear कर दे है X draws a bill on Y for three months for 4,000 which was accepted by Y on 1st January 2020 X endorses it on 4th January 2020 to his creditor Z on due date bill is duly met generalize the entries in the books of X, Y and Z X ने Y ते bill लेख्या तिन मेने दी due date सी 4,000 पे दा 1 January नो जदो acceptance आगी जड़ा Y ने accept कर लिया सी X ने ओहो bill Z नो endorse करता जो अगे X दा creditor सी X ने Z नो पैसे देने सी तिन पार्टीज इन वालो हो गया X, Y and Z X द्रार है Y द्राई है Z इंडोर्स ही है कोई sales पर जेज़ी एंट्रीज होंती तहा है इस तरहीं शो करते questions नहीं तासी नहीं बना मागी सिद्धी acceptance मिली है X देली बिल रसी वेवल बिल रसी वेवल अकाउंट अकाउंट ड़बिट तो Y ने acceptance देती है Y देली बिल पेवल है X अकाउंट ड़बिल बिल पेवल अकाउंट 4000, 4000 इक डिनरेशन बनगी ड्रार दी वुक्ष बिल रसी वेवल ते Y दी वुक्ष बनगी बिल अकाउंट ड़बिल रसी वेवल बिल बिल इंडोर्स तो जेट ते जेट नूँ बिल रसीव हो गया इंडोर्स कीता हो या Entry वन की बिल रसीवेवल अकाउंट ड़बिट तो X वैसे सोच के देखो बिल रसीवेवल एसे होनदी है बिजनस दी What comes in debit इस पर्सनल अकाउंट है, इस दा गिवर, गिवर दा अकाउंट की उन्दे ए क्रेट, that is the reason, उस दो बाद, पेमेंट दा टाइम आया, चार अपरल मैचुर्टी डेट बनी, क्योंकि तिन मिन यादा पीरियड सी, तिन दिन ग्रेस दे आड किते, फर्स जन्वरी दो बाद, ति इस वार पेमेंट, डियर स्टूएंट, एक्स नू नहीं मिलेगी, पेमेंट मिलेगी, इंडोर सी नू, जैड नू, कैश अकाउंट डाबी, तो बिल रसीवेवल, बिंग पेमेंट रसीट, क्लियर हो गया? When bill is sent to bank for collection, इक नमा topic as the video, the second हिस्सा, कई वारी की होंद है, के bill दी पेमेंट, क्योंकि business को बहुत सारे bills होंदेने, ओ आपर सीव नहीं करदा, ओ इस सिद्धी जिम्मेवारी bank नू दे देने, सारे bill रसीवेवल, bank को पेज़ देने, businessman, bank सिद्धे bill रसीवेवल, the collection of the payment, collect करदे देने, ते उदे अकाउंट से जमा करदेने, फ्रीच नहीं करदे, bank बहुत सारे चार्जीज भी रसीवेवल रसीवेवल, यह त्या अंदर से, ता इस परसेस नू, when debtor और bill of exchange holder, holder दा मतलो, होसा दे बिल रसीवेवल कीता व्या होवे, sends the bill to the bank by saying that his account will be credited when he will get money from his creditor on due date, then that bill is called will send to bank for collection, नहीं दरस चोके हैं, debtor जा bill the holder, जिसनों पैसे, जिसनों भी पैसे प्रापत होने ने, ओहो, अपने bills नू, पैसे collect करने ले, due date नू, bank नू, ट्रांसफर करने ने, ते जदों भी ओदे कोल पैसे आंगे, ता ओ बिल, दे पैसे, उस व्यक्ती नू, जिस दा, होदे एकाउंट से जमा होजन गे, उस position ची जनल एंट्री की हों दियाने, पहली एंट्री दा सेम ने, त्यान रखे, ओ सेम ने, के बिल लिखिया, acceptance मिलगी, लिया, उस तो बाद जो तों बिल सेंट कीता, फिर जनल एंट्री के होगे, बिल्स फोर collection account debit, या इदी थां ते ल से बेवल क्रेडिट होगे, वट गोज आउट क्रेडिट, बिल्स सेंट फोर collection account नमा अकाउंट शुरू हो गया, ड्राइ दी बुक्स उस केस चो कोई एंट्री नहीं हो नीं, क्योंकि जड़े बिल्स ने ड्रार ही पेस दे, अट ताइम ओ मेचियोर्टी, जो तो मेचियोर् अकाउंट चे पैसे जमा करते, क्यों किते हैं, क्योंकि य ने पेमेंट कीती सी, ड्राइ या हो बिल्स पेवल अकाउंट है वी टू कैश अकाउंट, ये पैसे बैंक से सिदे किस चलेगे, एक्स जो ड्रार है वोधी बुक्स देवी, उस हालत देवी जिया सी complete accounting treatment देखे सान एंस रसीवड होई, बिल अर्सी वेवल काउंट अवी टू वाई, इन्हें एक्सेप्टेंस दीती है वाई ने, ताइदली बिल पेवल सी, एक्स अकाउंट अवी टू बिल पेवल, ये एंट्री सा आसी आजवी तिनवारी का देखे हैं, जेकर बैंकनू पे जै जाना है collection दे लई, दिमाग दे विच एक आल रखनी जरूरी है कि उस हाला दे विच एंट्री स्की में हों दिया ने, क्लियर हो गया, हों दियर स्टुरेंट, जेकर बिल बैंक नों पेज जया गया है, उस हाल ज एक कंडिशन एहोजी भी बन दी है, जेकर बैंक बैंक चार्जिज लं दे जोटेट में जोड़ दे य नोसे मिले ते बैंक ने क्लेक्शन चार्ज़े इन बेंक अकाउंट मेहिज लिए, ज्याविशन चार्जिज बिचों कट ले, बैंक अकाउं ले 7 véhicि लैटूं में, प्लेिल्स पूरbij यजेएम् शञाम्पल करके देख देए हैं, घेक्शन से बिल on Y for 3 months for 5000 which was accepted by Y on January 1st 2020. X sent the bill to his bank for collection on April 1st. On due date the bill is duly met and got information from bank. Generalize the in the books of X and Y. X ने बिल लिख्या पांचे सार्था पेन में नदी दू दे दे य थे होते Y ने अक्सेप्ट का लिया 1st January नो दो पार्टीज ने एक्सेट लिख्या गया acceptance मिली ता लीगल डाकुमेंट बन गया 1st January नो बिल रसी वेवल अकाउंट डेविट वाई Y ने acceptance दी ती या ता वाई दी बुक्स X अकाउंट डेविट विल पे वल एक्साइट ते होगा being acceptance saved ते dry दी बुक्स की होगा being acceptance given these are the narrations फिर 1st April नो बैंक नो collection ली बिल पे इस था ड्रार ने bills sent for collection account debit जा bills for collection account debit 5000 तो बिल रसी वेवल अकाउंट उस आल जड्राई दी बुक्स दे विच कोई entry नहीं होगी due date बन रही है तिन मिन्या बाद तिन दिन grace दिया ड़कर के 4th April बैंक ने bill collect की था bank account debit to bills sent for collection account clear क्योंकि bill दी payment की नहीं किती है dry ने जदो due date आई bills payable account debit to bank और cash अकाउंट so student these are the questions मिन लाग दा क्लियर होगया होगा I think the whole concept is quite clear patiently देखो basic entry नहीं समझ के देखो जेकर कोई confusion नहीं था पहला वाली A34 ते A35 दोनों वीडियो देखो जो मैं हिंदी थे पंजाबी दोनों versions दे विच अलग लग पाईयां भी यान इस चैनल ते इस तो इलावा जे कोई query है आज दे रिगाड़िं तुसी comment box जागे comment दो I will try to answer their students इस चैनल दे उते accountancy दी बहुत सारी यां वीडियो ने, commerce दी different subjects दी यां वीडियो ने, economics दी यां बहुत सारी यां वीडियो ने, motivation वीडियो इजा आलसो हेर उन जानकरी है, बहुत सारी यां होर आंदिया रहन गिया, till then ओना दा वींतसर करो, प्रानियन होगी देखो, till then, thank you very much!